तो अगर आप samsung का स्मार्टफोन यूज करते हैं तो आठ ऐसे बेहतरीन और काम के एप्लीकेशन जो खुद samsung ने बनाए हैं अपने गैलेक्सी स्मार्टफोन्स के लिए, उनके बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूं, जिन्हें यूज करने के बाद आपको Samsung Galaxy smartphone use करने का एक्सपीरियंस पहले से काफी ज्यादा इनहेंस हो जाएगा। तो बस वीडियो को पूरा देखना और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही टेक्निकल और हेल्पफुल वीडियोज लेके आता रहता हूँ।
तो जो पहला एप्लीकेशन है ये है Samsung internet browser beta. 146 MB के आसपास का ये एप्लीकेशन है और जो भी एप्लीकेशन मैं आपको बताऊंगा वो सारे ही एप्लीकेशन आपको गैलेक्सी स्टोर के ऊपर मिल जाएंगे। अब samsung का इंटरनेट ब्राउजर तो आप में से बहुत सारे लोगों ने यूज किया होगा, लेकिन आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं आपको Samsung internet beta browser use करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ। तो जो लोग थोड़ा टेक्निकल नॉलेज रखते होंगे उन्हें पता होगा कि जो भी बीटा एप्लीकेशन होते हैं उनमें नए नए फीचर्स पहले इंट्रोड्यूस किए जाते हैं। तो ये जो samsung इंटरनेट ब्राउजर है इसमें भी आपको काफी ज्यादा नए नए और यूजफुल फीचर मिल जाएंगे जो कि आपको अभी samsung इंटरनेट ब्राउजर में नहीं मिलेंगे। अब ऐसा नहीं है कि ये फीचर केवल बीटा ब्राउजर में ही मिलेंगे, ये फीचर बाद में samsung इंटरनेट ब्राउजर में भी आएंगे, लेकिन बीटा वर्जन में जो भी नए फीचर्स आते हैं वो आपको सबसे पहले देखने को मिलते हैं। तो इसलिए आपको samsung का इंटरनेट ब्राउजर बीटा जरूर यूज करना चाहिए, जिससे आप इसमें आने वाले नए नए फीचर एक्सपीरियंस कर पाओ। samsung एप्लीकेशन की लिस्ट में हमारा जो दूसरा एप्लीकेशन है वो है samsung वॉलेट। काफी कमाल का ये एप्लीकेशन है। इसके अंदर आप अपने सारे पेमेंट मेथड्स को सेव करके रख सकते हैं, जैसे कि आपके सारे debit card and credit cards. इसके अलावा आप अपने भीम यूपीआई अकाउंट्स को भी इसमें लिंक कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने डिजी लॉकर को भी इससे लिंक कर सकते हैं। तो इस तरह आपके जितने भी काम के डॉक्यूमेंट्स हैं और पेमेंट मेथड्स हैं उन्हें आप samsung वॉलेट में एक ही जगह पे सेव करके रख सकते हैं। आपको अपने सारे कार्ड और डॉक्यूमेंट्स साथ में कैरी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी हर बार। हालांकि samsung वॉलेट्स को यूज कैसे करते हैं इस पे अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट में बताना। अगर इसके फेवर में ज्यादा लोगों के कमेंट्स आए तो मैं इस पे एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो हमारा अगला एप्लीकेशन है samsung म्यूजिक। ये भी आपको गैलेक्सी स्टोर पे ही मिल जाएगा। बहुत ही neat and clean user interface है इसका। मुझे जब भी अपने samsung फोन में म्यूजिक सुनना होता है तो अपने फोन में सेव किए गए गानों को मैं samsung म्यूजिक के माध्यम से ही सुनता हूँ। क्लीन यूजर इंटरफेस के साथ ही इसमें आपको डॉल्बी एटमॉस और इक्वलाइजर वगैरह का भी सपोर्ट मिल जाता है, जिसको कि आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं और अपना म्यूजिक सुनने का एक्सपीरियंस और भी ज्यादा इनहेंस कर सकते हैं। तो हमारी लिस्ट में जो अगला एप्लीकेशन है वो है samsung फाइंड। ये मजेदार तो नहीं है लेकिन काफी ज्यादा जरूरी और काफी ज्यादा काम का एप्लीकेशन है। इसे अगर आप अपने फोन में इंस्टॉल करके रखेंगे तो आप अपने फोन की लोकेशन ट्रैक कर सकते हैं या किसी अपने फ्रेंड्स को, फैमिली मेंबर को अपनी लाइव लोकेशन शेयर कर सकते हैं। इसे इंस्टॉल करने के बाद जब भी आप इसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस सामने आएगा। यहाँ पे अगर आप इस पीपल वाले सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ प्लस के आइकॉन पे क्लिक करके आप अपने किसी भी फ्रेंड्स या फैमिली मेंबर को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जो हमेशा आपका लाइव लोकेशन देख पाएगा कि आपका फोन कहाँ पे है। और इसी टेक्निक की मदद से आप हमेशा अपने फोन को लोकेट कर पाएंगे कि आपका फोन किस जगह पे है। अगर किसी का फोन खो भी जाता है और उसने ये samsung फाइंड वाला एप्लीकेशन सेटअप करके रखा है तो वो अपने फोन का लाइव लोकेशन रियल टाइम में देख सकता है। तो मेरी लिस्ट में जो अगला एप्लीकेशन है वो है वन हैंड ऑपरेशन प्लस। अब आज के टाइम में जो samsung के ज्यादातर गैलेक्सी स्मार्टफोन है वो काफी ज्यादा बड़े साइज के आने लगे हैं, जैसे कि samsung का S23, S23 ultra या S24 ultra, तो इस तरह के फोन्स को यूज करने के लिए हमें दो हाथों का यूज करना ही पड़ता है। लेकिन ये जो एप्लीकेशन है वन हैंड ऑपरेशन प्लस, ये आपके इस प्रॉब्लम को दूर कर देगा। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करना है, उसके बाद इसे यहाँ से ऑन कर लेना है, जिसके बाद इसमें आप अलग अलग चीजें कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ स्ट्रेट अगर मैं इस तरह स्लाइड करूं तो ये बैक जाएगा, वहीं पे अगर मैं इस स्लाइड को ऐसे नीचे के डायरेक्शन में करूं या ऊपर के डायरेक्शन में करूं तो ये अलग अलग तरह से काम करेगा। और उसको आप यहाँ से कस्टमाइज भी कर सकते हैं कि किस डायरेक्शन में स्वाइप करने पे आपका डिवाइस किस तरह से काम करेगा। इसमें अलग अलग तरह के काफी सारे आपको एक्शन मिल जाते हैं। जैसे कि मैं इस वॉल्यूम डाउन की पे टिक करूं और उसके बाद जैसे ही मैं डाउन साइड में स्वाइप करूंगा तो यहाँ पे देख पाएंगे कि वॉल्यूम की यहाँ पे ऊपर आ गया और यहाँ से मैं स्लाइड करके वॉल्यूम को अप या डाउन कर सकता हूँ, कम या ज्यादा कर सकता हूँ। तो अगर आप अपने फोन को एक ही हाथ से यूज करना पसंद करते हैं तो इस one hand operation plus application को इंस्टॉल करके और इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज करके आप एक हाथ से फोन यूज करने का एक्सपीरियंस काफी ज्यादा इनहेंस कर सकते हैं। तो हमारी लिस्ट में samsung की तरफ से अगला जो एप्लीकेशन है वो है कैमरा असिस्टेंट। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद आप अपने samsung galaxy डिवाइस के कैमरा को पहले से ज्यादा कस्टमाइज कर सकते हैं, क्योंकि इसे इंस्टॉल करने के बाद आपको अपने कैमरा मेन्यू के अंदर बहुत सारे फीचर मिल जाते हैं जिसको कि आप कैमरा असिस्टेंट एप्लीकेशन के अंदर से एनेबल और डिसेबल कर सकते हैं, जैसे कि two X zoom shortcut, picture softening, audio monitoring. Camera assistant application install करने के बाद जब भी आप कैमरा एप्लीकेशन ओपन करेंगे, इसके बाद जब आप सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको पहले से कुछ ज्यादा ऑप्शन ऐड हुए मिल जाएंगे। अब वैसे ये चीज थोड़ा टेकी लोगों के लिए है जो लोग अपने फोन्स में कस्टमाइजेशन वगैरह करते रहते हैं, खासकर कैमरा एप्लीकेशन के अंदर। अब हमारी लिस्ट में अगला जो एप्लीकेशन है वो है samsung ईमेल। अब आप बोलेंगे कि इसमें नया क्या है, हम तो ऑलरेडी जीमेल यूज करते ही हैं, लेकिन जब इसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब इसकी खासियत यह है कि अगर आपके पास अलग अलग तरह के ईमेल अकाउंट्स हैं, जैसे कि जीमेल, याहू, हॉटमेल, तो इन सारे ईमेल अकाउंट्स को एक ही जगह पे आप लॉगिन करके यूज कर सकते हैं। आपको अलग अलग ईमेल्स यूज करने के लिए अलग अलग एप्लीकेशन यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। samsung ईमेल के अंदर ही आप सारे ईमेल्स को एक साथ लॉगिन करके यूज कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से samsung का ये भी एप्लीकेशन काफी यूजफुल है। तो अब हमारी लिस्ट में जो अगला और लास्ट एप्लीकेशन है वो है samsung का गुड लॉक एप्लीकेशन, और ये काफी कमाल का एप्लीकेशन है। मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है। अब इस एप्लीकेशन में खूबियां ही खूबियां हैं, बस एक छोटी सी कमी है जो मैं अभी आगे आपको बताऊंगा। तो ये एप्लीकेशन भी आपको गैलेक्सी स्टोर के ऊपर ही मिलेगा और ये samsung की तरफ से आने वाला ही एप्लीकेशन है, जिससे आप अपने फोन को काफी ज्यादा अलग अलग तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं। कुल मिला के कस्टमाइजेशन के ऑप्शन इसके अंदर भर भर के दिए गए हैं samsung की तरफ से, और ये samsung का ऑफिशियल एप्लीकेशन है, कोई भी थर्ड पार्टी लॉन्चर वगैरह ये नहीं है। अब इस गुड लॉक एप्लीकेशन के अंदर आपको कई सारे सेक्शन मिल जाते हैं, जैसे कि मेकअप या लाइफ अप। जैसे कि मैं मेकअप वाले ऑप्शन में जाऊं तो इसके अंदर ये थीम पार्क एप्लीकेशन है, जिससे आप अपने फोन में अलग अलग तरह के थीम क्रिएट कर सकते हैं। ये वंडरलैंड जो एप्लीकेशन है, इससे आप थ्री डी मोशन वॉलपेपर वगैरह इसमें जनरेट कर सकते हैं। ये जो लॉक स्टार एप्लीकेशन है, इससे आप अपना ये जो लॉक स्क्रीन है इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। Key cafe, home up, clock face, quick star, good lock के अंदर छोटे मोटे ऐसे बहुत सारे आपको एप्लीकेशन मिल जाएंगे जिनकी मदद से आप अपने फोन को काफी ज्यादा अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। हालांकि मैंने इसके ऊपर डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है कि आप गुड लॉक की मदद से अपने फोन को कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक मैं अभी फिलहाल आई बटन में दे दे रहा हूं और इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, जहां से क्लिक करके आप उस वीडियो को देख पाएंगे और गुड लॉक एप्लीकेशन के बारे में और भी अच्छे से जानकारी ले पाएंगे। क्योंकि अगर मैं एक ही वीडियो में गुड लॉक के बारे में भी डिटेल में बताने लगूं तो वीडियो काफी ज्यादा लंबी हो जाएगी। और हाँ, जैसा कि मैंने बताया कि इसके अंदर एक छोटी सी कमी है और वो ये है कि गुड लॉक एप्लीकेशन सभी फोन्स में सपोर्ट नहीं करता। samsung के जो थोड़े से महंगे प्रीमियम टाइप के फोन आते हैं उन्हीं में सपोर्ट करता है, जो सस्ते एंट्री लेवल फोन होते हैं उनमें सपोर्ट नहीं करता है। और ये बात samsung के कुछ और भी एप्लीकेशन है उन पे लागू होती है। चूंकि जो गैलेक्सी स्टोर है वो samsung का अपना स्टोर है, तो samsung उसमें आपको वही एप्लीकेशन प्रोवाइड करता है जो कि आपके फोन के मॉडल के लिए अवेलेबल हो। तो कुछ लोगों के साथ ऐसा हो सकता है कि उनके फोन के लिए सभी एप्लीकेशन अवेलेबल नहीं हो गैलेक्सी स्टोर पे। तो आशा है कि आप मेरी बातों से सहमत होंगे।
I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।